हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं मीन लगन या पाइसेस असेंडेंट की कुंडली में बुध देवता, जो इस कुंडली में शादी, व्यापार, गाड़ी, प्रॉपर्टी इत्यादि के कारक होते हैं, इनकी बात करूंगा। और चूंकि ये सभी चीजें बहुत महत्वपूर्ण होती है, तो जब भी हमारी बुध देव की दशांतरदशा चल रही हो तो हमें और क्या रिजल्ट मिलेंगे और क्या उपाय करने चाहिए जिससे हम इनका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। तो मेरी साइड में मीन लगन की कुंडली है जिसमें नंबर 12 लग्न में सबसे ऊपर बीचों बीच लिखा होता है, बृहस्पति देव इसके मालिक होते हैं। बृहस्पति देव ने बुध देव को दो भाव दिए, चौथा भाव जहां नंबर 3 लिखा है और सातवां भाव जहां नंबर 6 लिखा है। बुध देव के रिजल्ट समझने के लिए हमें यह समझना है बुध देवता क्या है और ये दोनों भाव क्या है, और दोनों को हमने आपस में मिला देना है, उससे रिजल्ट मिल जाते हैं। बुध देवता यानी कि बुद्धि, व्यक्ति कितना अकलमंद होगा, समझदार होगा, कितनी उसकी मेमोरी, याददाश्त इत्यादि होगी। बुध देवता वाणी के कारक हैं, व्यापार के कारक हैं, लड़कियों के कारक हैं, और ये दोनों राशि द्वि स्वभाव है, तो हर चीज 2 या 3 बार होने के कारक हैं। बुध देवता इस कुंडली के अंदर मारक स्थान के मालिक भी होते हैं, बाधकेश भी होते हैं, और साथ में इन पे केंद्र अधिपति दोष भी लग सकता है। यानी कि इस कुंडली के अंदर बुध देव अच्छे और बुरे दोनों तरह के इफेक्ट दे सकते हैं, तो हमें दोनों चीजें समझनी आवश्यक है। अच्छे इफेक्ट में ये व्यक्ति को सातवें भाव के प्रभाव में शादी देंगे, शादीशुदा जिंदगी में व्यक्ति खुश रहेगा। मगर हमें यह समझना है कि ये व्यक्ति अपने आप में 12वें भाव के प्रभाव में है, तो ये चाहते हैं कि इनके जो पति अथवा पत्नी हो वो देखने में सुंदर हो, वो पढ़े लिखे हो, कला के क्षेत्र में उनकी रुचि हो इत्यादि, एक हायर लेवल की चीजों में। और ये सब चीजें यदि इनके पति पत्नी के अंदर होंगी तो इस व्यक्ति के अंदर खुद ही अपने पति पत्नी की तरफ ईर्ष्या की भावना जागृत हो सकती है, तो इस बारे में इनको केयरफुल रहना चाहिए। सातवें भाव के अच्छे प्रभाव में अगर 6 नंबर की राशि का प्रभाव इनके पति पत्नी के ऊपर है तो वो बहुत समझदार होंगे और इनको समझदारी से वो हैंडल कर लेंगे। मगर यहाँ पर मंगलदेव और शनिदेव का प्रभाव भी इनके पति पत्नी पर आ सकता है। अगर मंगलदेव का प्रभाव पति पत्नी पर होगा तो वो शारीरिक तौर पर मजबूत होंगे, बहादुर होंगे, किसी से डरेंगे नहीं और एक एग्रेसिव नेचर हो सकती है। और यहाँ यदि कुंडली वाले ने नाराजगी उनसे ज़्यादा दिखाई तो वाद विवाद होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यदि इनके पति पत्नी के ऊपर शनिदेव का प्रभाव हुआ तो इन लोगों को बहुत केयरफुल रहना है, क्योंकि यदि इन्होंने उनके साथ कुछ मन मुटाव किया तो वो शादी तोड़ने में जरा भी नहीं कतराएंगे।
ये भाव पार्टनरशिप बिजनेस भी दिखाता है। तो अच्छे प्रभाव में बुध देवता पार्टनरशिप बिजनेस में व्यक्ति को मदद करेंगे। चूंकि ये राशि द्वि स्वभाव है तो कभी कस्टमर आएगा कभी नहीं आएगा। पार्टनरशिप बिजनेस चौथे भाव से रिगार्डिंग कनेक्टेड हो सकता है, यानी कि बेसिक एजुकेशन से, गाड़ियों या प्रॉपर्टी के काम से या कृषि कार्यों से जुड़ा हुआ हो सकता है, या बुध देवता की सिग्निफिकेशंस, व्यक्ति की वाणी इत्यादि से कनेक्टेड हो सकता है। चौथे भाव के अच्छे प्रभाव में बुध देवता इस व्यक्ति को गाड़ी खरीदने में, प्रॉपर्टी खरीदने में और कृषि कार्यों में मदद करेंगे। किसान भाइयों को यह फायदा होगा। बेसिक एजुकेशन में व्यक्ति अच्छा करेगा। बुध देवता के सभी अच्छे प्रभाव तभी तक आएंगे जब तक बुध देवता कुंडली में अच्छी प्लेसमेंट पे है और खराब ग्रहों के प्रभाव में नहीं आ रहे। यदि बुध देवता की प्लेसमेंट कुंडली में खराब है या कोई मैलेफिक इन्फ्लुएंस दृष्टि युति द्वारा आ रहा है तो इन सब चीज़ों में कमी आएगी और इस व्यक्ति को दांतों में प्रॉब्लम हो सकती है या नर्वस सिस्टम रिगार्डिंग प्रॉब्लम इनको हो सकती है। बुध देवता का हमें यहाँ पर याद रखना है हमेशा कि बुध देव जब लग्नेश बृहस्पति देव की राशि में ही बैठे होंगे तो ये अपनी नीच राशि में आ जाते हैं। जब अपनी ही राशि में बैठे होंगे तो ये अपनी उच्च राशि में आ जाएंगे। बुध देव यदि चौथे भाव में या सातवें भाव में, इन दोनों में से किसी एक भाव में बैठे होंगे, इन दो जगह पर बुध देव भद्र योग बनाएंगे, जो पंच महापुरुष योग, जो कि ज्योतिष के सबसे अच्छे 5 योग होते हैं, उनमें से एक गिना जाता है। बुध देवता चूंकि इतनी अच्छी चीजों के कारक हैं इस कुंडली के अंदर, तो बुध देव की जब भी दशा अंतर्दशा चल रही हो, हमें उपाय के तौर पे, चूंकि ये लड़कियों के कारक हैं, हमें छोटी लड़कियों की सेवा करनी चाहिए, सम्मान करना चाहिए। साथ ही पक्षियों को खुले मैदान में दाना देना एक अच्छा उपाय होता है, मगर खुले मैदान में ही दीजिए, छत पर या बालकनी पर आप इनको दाना मत दीजिए। और साथ में इनका मंत्र ओम बुद्धाय नमः का उच्चारण हम 108 बार कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मीन लगन की कुंडली में बुध देव का प्रभाव समझ आ गया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।